हाय दोस्तों, yogurt soya chunks या दही सोयाबीन एक तीखी सब्जी है जिसे दही के साथ पकाया जाता है। इसमें बहुत सारे मसालों का भी यूज़ किया जाता है जिससे इसका स्वाद बढ़ जाता है। तो देर न करते हुए इसे बनाना शुरू करते हैं।
Yogurt soya chunks masala बनाने के लिए हम सबसे पहले सोया चंक्स को बॉईल करेंगे। 2 मिनट बॉईल करने के बाद इसे ठंडा कर पानी को निचोड़ लेंगे। अब हम एक कढ़ाई में सरसों का तेल लेंगे और तेल गर्म होने के बाद हम इसमें डालेंगे 1 टीस्पून जीरा, 2 लौंग, 1 इलायची और दालचीनी। इसे मिक्स करेंगे। अब हम इसमें हरी मिर्च, बारीक कटे प्याज और अदरक लहसुन का पेस्ट डालकर प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक पकाएंगे। प्याज गोल्डन ब्राउन हो गया है। अब हम सारे मसालों को डालेंगे। 1 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च, 1/4 टीस्पून हल्दी पाउडर और 1 टीस्पून धनिया पाउडर। इसे अच्छे से मिक्स कर मसालों को भून लेंगे। मसाले भुन गए हैं। अब हम बारीक कटे टमाटर डालकर टमाटर गलने तक पका लेंगे। इसमें 3 टेबलस्पून दही भी डाल देंगे और मिक्स कर 2 मिनट तक पकने देंगे। अब इसमें बॉइल्ड सोया चंक्स को डालेंगे और 5 मिनट भूनने के बाद इसमें जितनी ग्रेवी आपको चाहिए उतना पानी और नमक डालकर ढक्कन ढककर 10 मिनट तक पकने देंगे। ये लीजिए, हमारा yogurt soya chunks खाने के लिए तैयार है। इसे धनिया पत्ता से गार्निश कीजिए और गर्मा-गर्म सर्व कीजिए। सबको ये बहुत पसंद आएगा।
लग रहा है ना यह tasty? तो इसे आप भी बनाइए, सबको खिलाइए और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए कि कैसा बना।